हारर कहन याठी मैं आठ मेनी की प्रेगनन्ट थी और अपनी डिलीवरी के लिए अपने माई की गई थी मानी मुझे फोन पर बताया घर के पीछे की तरफ जो खाली जमीन थी न वहाँ पर एक नया कमरा बनवा लिया है इतने सालों की बाद जैसे ही अपने घर में कदम रखा कुछ अलग सा लगा मा ये घर के पीछे की तरफ नया कमरा बनवाने की क्या ज़रूरत थी अरे बिटा घर के पीछे दूर दूर तक खाली जमीन है तेरे पापा को कई दिनों से लग रहा था कि यहाँ पर एक कमरा बनवा लेंगे तो ताजा हवा मिल जाया करेगी अब तू ये सब छोड़ और जल्दी से दूर पीले मा मैं थोड़ी दिर में पीलूंगी आप सोजाओ मैंने दूद का गिलाज उठा कर उस खिड़की में रख दिया पता नहीं कब आँख लगी अचानक से खिड़की के पल्लों के खड़कने की तेज आवाज आई दूद का गिलाज धडाम से जमीन पर आगिरा जमीन पर गिरते ही दूद का रंग लाल हो चुका था इतनी रात को इतने गानगोर अंदेरे में बच्चों की आवाज कैसे आ रही है घड़ी में वक्त देखा तो ठीक बारा बजे थे देखकर मैं सन रह गई बुरी आत्मा और भोतों की कई कहानिया मैं सुन चुकी थी वक्त भी कुछ ऐसा ही था उपर से मैं प्रेगनेंट सुना था की ऐसे वक्त मैं अक्सर बुरी आत्माय औरतों का पीछा करती है तो क्या मेरी पीछी भी पसीने से तर बतर बड़ी मुश्कित से जैसे कापते हाथों से मैंने उस खिड़की को बंद किया जल्दी से जल्दी उस कमरे से बाहा निकल कर मा की पास जाने के बारे में सोचा लेकिन जैसे ही दर्वासी की तरफ बल्टी लगा कोई साया हवा की स्पीर से दर्वासी की सामने से गुजर गया मेरे गली में अटक कर रह गए मैं सोर से चीक कर मा को बलाना चाहती थी लेकिन वो आवास खुद मेरे कानों तक नहीं पहुँच पा रही थी तो मा तक कैसे पहुँच थी खिड़की के पल्ली एक बार फिर तेज अगा के जुटे से ध्राम करने पर गया और पूरी ताकत से मैं चीक पढ़ी जानती थी मेरी चीक की आवास सुनकर कुछी सेकंड में मा वहाँ पहुच जाएगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं मेरा कलेजर डर के मारे भटा जा रहा था आखिर मा ने मेरी आवास क्यों नहीं सुनी इतनी गहरी नीन में तो मा कभी नहीं सोती ठीक पीछे खुली हुई वो खिड़की मुझ में इतनी ताकत नहीं बची थी कि मैं बलट कर उस तरफ देख भी सकूँ हवा का एक संसनाता हुआ जोका उसी वक्त मेरे कानों से आकर टकराया लगा जैसे किसी ने दभी हुई आवास में दीरे से मुझ से कहा मैंने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लिये और एक बार फिर ताकत लगा कर जोर से चीखने की कोशिश की माँ पापा मेरी आवाज उस कमरे की दिवारों से टकरा कर वापस मुझे ही सुनाई दे रही थी जितनी ताकत के साथ मैंने चीखने की कोशिश की थी कुछी देर बाद इससे कहीं ज्यादा तेज और दर्दनाक चेख मुझे सुनाई देने लगी कि आवाज छीक मेरे पीछे गिड़की से आ रही थी वो आवाज मेरे कानों में पिगलते हुए लोहे की तरह गिर रही थी उन आवाजों में हैवानियत थी वो आवाजी किसी इंसान की नहीं है इतना मैं समझ चुकी थी काप रहे हाथों से मैंने अंधेरे में कुछ ढूडने की कोशिश की तभी अजानक मेरा हाथ बैट पर रखी टॉर्श पर पड़ा किसी तरह ताकत लगाकर टॉर्श का बटन आउन किया लेकिन ये क्यों सामने दर्वाजे पर त्रीन छोटी लड़किया खड़ी हुई थी उनके हाथ में स्टेल के चमचमाते हुए चापू थी मैं घबराकर लड़ खड़ाई और पीछे के तरह अटी लेकिन तब तक वो मेरे पास आचुकी थी उनकी गरगं तेड़ी थी और उनके हाथों के वो चापू मेरे पेठ को निशाना बनाने को दो है पेटा तो इतने डरी हुई क्यों है ऊच बेटा क्या हुआ होड़ बढ़ा कर मैंने अपनी आखे खोली देखा तो दिन निकलाया था मा मुझे जगा रही थी मेरा चहरा पूरा पसीने से लथपत था क्या हुआ पिटा तुमने कोई बुरा सपना देखा क्या मैं अभी तक अपने पूरे होश में नहीं थी वो मेरे बच्चे को मार देगी मा वो लड़की मेरे बच्चे को मैंने घबरा कर अपने पीट को चुआ सब कुछ ठीक था और वो दूद जो रात को यहां पर गिर गया था उसका रंग लाल हो गया था मा ने हसते हुए दूद का गिलास मुझे दिखाया तुमने दूद पिया ही नहीं पूरा का पूरा ऐसे ही रखा हुआ है तुमसे कहा था ना सुना लिए सेहत के लिए ला परवाई ठीक नहीं बेटा लेकिन मैंने तो सब कुछ अपनी खुली आँखों से देखा था यह सबना कैसे हो सकता है